क्या इस विसल साउंड के बगैर आप इन गानों को इमेजिन कर सकते हैं? ये विसल पार्ट इन गानों का इतना इंपॉर्टेंट पार्ट है कि ये अगर गाने से हटा दिया जाए तो निसंदेह गाना अधूरा सा फील होगा। आज हम एक ऐसे कलाकार के बारे में आपको बताएंगे जिसने इन गानों में विसल बजाया है। आपको जानकर हैरानी होगी कि इन्होंने 100-200 गानों में विसल नहीं दिया, बल्कि ये संख्या 1600 है। उससे भी शॉकिंग पार्ट ये है कि इस कलाकार ने 30 से ज़्यादा उन फिल्मों में बैकग्राउंड म्यूजिक दिया है जिसका क्रेडिट फिल्म के बड़े म्यूजिक डायरेक्टर्स को मिलता चला गया। इनमें कई ऐसी फिल्में थी जिन्हें Best म्यूजिक के लिए अवार्ड भी मिला, लेकिन इन सब के पीछे जिसकी मेहनत थी वो आज भी एक गुमनाम आर्टिस्ट ही रह गया। इस महान शख्सियत पर आज की चर्चा रहेगी। Hindi सिनेमा मतलब म्यूजिक। जब से Hindi सिनेमा का जन्म हुआ है म्यूजिक उसका एक अभिन्न अंग रहा है। गीत नहीं है तो फिल्में नहीं। शायद यही कारण है कि हमारे देश में हर साल न केवल सबसे ज़्यादा फिल्में बनाई जाती हैं, बल्कि सबसे ज़्यादा गाने प्रोड्यूस करने वाला देश भी भारत ही है। एक गाने में अनेकों तरह के इंस्ट्रूमेंट्स का प्रयोग किया जाता है, वो चाहे तबला हो, सितार हो, पियानो, फ्लूट, ड्रम, सैक्सोफोन, तब जाकर एक गीत बनता है। पहले के समय में म्यूजिक डायरेक्टर के नीचे एक म्यूजिक अरेंजर काम किया करता था जो पूरा म्यूजिक बनाता था। अनेकों म्यूजिशियंस गिटार, वायलिन आदि के साथ गाने रिकॉर्ड किया करते थे, लेकिन आज समय बदल चुका है। आज इंस्ट्रूमेंट का साउंड कंप्यूटर सिस्टम पे बैठ के प्रयोग में लाया जा सकता है, सिवाय एक इंस्ट्रूमेंट के, और वो है विसिल। शायद यही कारण है कि करीब 60 साल के Nagesh Surve आज भी गानों में विसल बजाते हैं। 40 साल के करियर में उन्होंने 1600 से ज़्यादा गानों में विसल बजाया है, यानी 1975 से लेकर आज तक जितने गानों में आपने सीटी के रूप में कुछ भी सुना है तो उसे बजाने का श्रेय केवल Nagesh Surve जी को जाता है। नाना पाटेकर की एक फिल्म थी जिसमें वो आर्मी में होते हैं और एक बार उनकी बटालियन के किसी सोल्जर ने एक लड़की को सीटी बजा के छेड़ दिया था और नाना पाटेकर उसका पता लगाते हैं और फिर सीटी बजाकर छेड़ने के कारण उस सोल्जर को सख्त सजा मिलती है। नॉर्मली हमारे देश में या कहीं भी सीटी बजाना मतलब ये कोई अच्छा काम नहीं है, लेकिन सीटी बजाकर Nagesh Surve Bollywood गानों में वो खूबसूरती ले आए जिनके बिना वो गाना अधूरा सा रह जाता।
Nagesh Surve का जन्म मुंबई में नागपंचमी के दिन हुआ था और कहा जाता है कि सीटी जो है वो सांपों की भाषा होती है। तो ये भी एक इत्तेफाकी है कि नागपंचमी के दिन पैदा होने वाले Nagesh Surve ने सीटी को ही अपना प्रोफेशन बनाया और नाम और शोहरत कमाया। Nagesh Surve बताते हैं कि उनके बचपन के दोस्त थे प्यारेलाल, जिन्हें हम लक्ष्मीकांत प्यारेलाल की जोड़ी से जानते हैं। उनके स्कूल के ऊपर रहा करते थे वीर सावरकर, जो इन दिनों भी काफ़ी चर्चा में रहे हैं। इनके अलावा स्कूल में गेस्ट के तौर पर बाला साहब ठाकरे आदि भी आते थे, जो उस वक्त केवल एक कार्टूनिस्ट थे। इनके अलावा एक बड़े म्यूजिक डायरेक्टर भी उन्हीं के एरिया में रहा करते थे, तो उनका बचपन संगीतमय माहौल में गुजरा था। प्यारेलाल जी के पिताजी से उन्होंने वायलिन बजाना सीखा। बड़े होने पर वो म्यूजिक डायरेक्टर्स के लिए गानों में वायलिन बजाने का काम करते थे। एक दिन जब उनका म्यूजिक स्केड्यूल कैंसिल हो गया तो सबने पिकनिक का प्लान बनाया, जिसमें Nagesh Surve के साथ किशोर शर्मा भी थे। किशोर शर्मा म्यूजिक अरेंजर थे, जो एस डी बर्मन जैसे बड़े म्यूजिक डायरेक्टर्स के लिए म्यूजिक अरेंज करते थे। आगे चलकर उन्होंने जतिन ललित, नदीम श्रवण और अनु मलिक जैसे बड़े म्यूजिक डायरेक्टर्स के लिए भी म्यूजिक अरेंजर का काम किया। उस पिकनिक में Nagesh Surve मगन होकर सीटी बजा रहे थे तो किशोर शर्मा को लगा ये तो बहुत अच्छी सीटी बजाता है। उन्होंने नागेश को एक गाने में सीटी बजाने के लिए कहा और वो मान गए। ये कोई रीजनल फिल्म रही थी। पहली बार उन्होंने जिस Hindi फिल्म में विसल दिया वो फिल्म थी जूली और गाना था दिल क्या करे, जिसमें राजेश रोशन ने म्यूजिक दिया था। हालांकि इससे पहले उन्होंने आविष्कार फिल्म के गाने में भी कुछ काम किया था, लेकिन दिल क्या करे के बाद वो फिल्म इंडस्ट्री में फेमस हो गए। इसके बाद उन्होंने पीछे मुड़कर नहीं देखा और एक समय ऐसा आया जब हर म्यूजिक डायरेक्टर उनकी सीटी का इस्तेमाल अपने गाने में करना चाहता था। एक साल में वो सौ से भी ज्यादा गानों में विसल देने लगे। एक किस्सा उन्होंने एक ब्रॉडकास्ट के दौरान शेयर किया था, जिसमें उन्होंने बताया कि जब सौदागर फिल्म के इलू इलू गाने में उन्होंने विसल दिया और जब अनुपम खेर ने वो विसल सुना तो उन्हें यकीन ही नहीं हुआ कि ये इंस्ट्रूमेंट नहीं बल्कि किसी ने सीटी बजाई है। जब उन्हें अच्छे से कंफर्म हो गया कि नहीं ये सीटी ही है, तो वो Nagesh Surve के पास गए और बोले कि मुझे अपना शागिर्द बना लीजिए। इसी प्रकार से एक शो के दौरान जब उस्ताद बिस्मिल्लाह खान ने Nagesh Surve का विसल सुना तो वो सरप्राइज्ड रह गए। उन्हें भी यकीन नहीं हो रहा था कि ये कोई इंसान मुंह से बजा रहा है। नागेश जी का कहना था कि ये मेरे लिए सबसे बड़ा कॉम्प्लीमेंट था। इसके कुछ साल बाद बाजीगर फिल्म के म्यूजिक की तैयारी चल रही थी। अनु मलिक ने नागेश जी को बुलाया और कहा कि मुझे वैसा ही विसल चाहिए जैसा सौदागर में था। नागेश हैरान हो गए और बोले, अरे वो लक्ष्मीकांत प्यारेलाल जी का म्यूजिक है, वो आपको कैसे दे दूं, ऐसे तो बवाल हो जाएगा, आप उनका गाना कैसे चोरी कर सकते हैं। अनु मलिक ने फिर कुछ सोचा और कुछ दिन बाद गाना रिकॉर्ड किया, ए मेरे हमसफर, जिसके शुरुआती पार्ट में Nagesh Surve से विसल करवाया।
नागेश जी ने अनु मलिक से कहा था कि आप लक्ष्मीकांत प्यारेलाल का गाना कैसे चोरी कर सकते हो, तो अनु मलिक ने सौदागर का गाना तो नहीं चुराया, लेकिन कई साल पहले रिलीज्ड लक्ष्मीकांत प्यारेलाल का गाना खूबसूरत हसीना से धुन चुरा के ए मेरे हमसफर गाना जरूर बना लिया। यानी कान इधर से नहीं पकड़ा, लेकिन घुमाकर पकड़ा जरूर।
खूबसूरत हसीना। ऐ मेरे हमसफर।
ये सिलसिला यहां भी खत्म नहीं हुआ और Nagesh Surve द्वारा विसल किए गए पार्ट पर आगे चलकर अनु मलिक ने एक पूरा गाना ही तैयार कर लिया जो इश्क फिल्म में प्रयोग किया गया।
ना मैं जानू ना तू जाने।
नागेश केवल विसल नहीं बजाते थे, बल्कि वो एक म्यूजिक डायरेक्टर भी थे जिन्होंने अनेकों मराठी और Hindi फिल्मों में म्यूजिक दिया था, यानी गाने कंपोज किए थे। उन्होंने अक्षय कुमार की जख्मी दिल में भी म्यूजिक दिया था। मराठी फिल्मों में उनका म्यूजिक ब्लॉकबस्टर रहते थे। म्यूजिक डायरेक्टर के तौर पर उन्होंने Udit Narayan, अनुराधा पौडवाल जैसे कलाकारों को ब्रेक भी दिया। जब वो म्यूजिक डायरेक्टर थे तब उन्होंने अपना नाम Nagesh Surve से चेंज करके रोहित राज कर लिया था। अब इनके टैलेंट के तीसरे पायदान पर आते हैं और आपको बताते हैं कि Nagesh Surve ने Bollywood की 30 फिल्मों में बैकग्राउंड म्यूजिक भी दिया था, जिसका उन्हें कभी क्रेडिट नहीं मिला। दरअसल 90s और उससे पहले फिल्म इंडस्ट्री में बैकग्राउंड स्कोर जैसा कोई स्पेशल डिपार्टमेंट नहीं था। म्यूजिक डायरेक्टर ही फिल्म में बीजीएम भी देता था और अलग से बीजीएम का नाम भी क्रेडिट में नहीं आया करता था। अब जैसे 1987 में फिल्म रिलीज हुई थी सिंदूर, जिसमें शशि कपूर, जया प्रदा और गोविंदा ने काम किया था। इस फिल्म का म्यूजिक दिया था लक्ष्मीकांत प्यारेलाल ने और इसके गाने बहुत हिट हुए थे, जिनमें पतझड़, सावन, बसंत बहार जैसे गाने शामिल थे। उस समय में म्यूजिक डायरेक्टर को ओवरऑल परफॉर्मेंस के लिए अवार्ड मिलते थे या अप्रिशिएट किया जाता था, जिनमें गानों के कंपोजिशन के साथ-साथ बीजीएम भी आता था। इस फिल्म के बीजीएम को बेहद पसंद किया गया था, जिसका क्रेडिट लक्ष्मीकांत प्यारेलाल को जाता है, जबकि लक्ष्मीकांत प्यारेलाल ने इसका पूरा बीजीएम बनाने का जिम्मा Nagesh Surve को दिया था। और ये कोई चोरी वाली बात नहीं थी, ये उन दिनों आम बात थी। आई I mean mean, काम करने का ही एक तरीका था, लेकिन उस वक्त को आज से कंपेयर करें तो फील होता है कि Nagesh Surve का कितना हक मारा गया। आज बैकग्राउंड म्यूजिक देने वाले का क्रेडिट में नाम आता है, उसके लिए अलग से अवार्ड्स होते हैं, लेकिन उस समय में अवार्ड तो छोड़िए, नाम तक नहीं दिया जाता था। इसी प्रकार से नागेश जी ने तेजाब फिल्म का बीजीएम बनाया, राम अवतार फिल्म का बीजीएम बनाया, प्यार का मंदिर फिल्म का बीजीएम बनाया, चरणों की सौगंध जैसी 30 फिल्मों में बीजीएम दिया, सिवाय पैसे के उन्हें और कुछ नहीं मिला। 90s में उनके विसल की डिमांड बहुत थी।
प्यार तो होना ही तब फिल्म के म्यूजिक डायरेक्टर को हिदायत दी गई थी कि मुझे तीनों गानों में विसल चाहिए। जतिन ललित ने तीनों गाने कंपोज कर लिए। अब बारी म्यूजिक अरेंजर की थी जो उन गानों के लिए म्यूजिक बनाता। म्यूजिक अरेंजर को नहीं पता था कि इसमें विसल भी डालना है, उसने पूरा गाना बना दिया। जब फिल्म के प्रोड्यूसर अजय देवगन को पता चला तो उन्होंने अगेन कहा कि विसल तो चाहिए ही। फिर उस म्यूजिक अरेंजर को बड़ी मेहनत करके Nagesh Surve के विसल के लिए अलग से गाने में जगह बनानी पड़ी। फिल्मों में, गानों में ऐसे ऐसे छुपे हुए आर्टिस्ट होते हैं जिनके बारे में कभी कोई जान ही नहीं पाता। हालांकि आज के समय में तो सेट पर चाय पिलाने वाले का भी नाम क्रेडिट्स में आता है, लेकिन ये उनकी बदकिस्मती ही कहिए कि फिल्म इंडस्ट्री के लिए इतना सारा काम करने के बाद भी आज मुट्ठी भर लोग भी इन्हें नहीं जानते होंगे। और देखा जाए तो फिल्म इंडस्ट्री चलती ही ऐसे है। यहाँ जीरो नॉलेज वाला भी पहली फिल्म में एज ए डायरेक्टर काम करना शुरू कर देता है और नवाजुद्दीन सिद्दीकी जैसे टैलेंट को भी उभरने में 20 साल लग जाते हैं। हमारी यही कोशिश रहती है कि Nagesh Surve जैसे कलाकारों के बारे में एटलीस्ट अब लोग जानें और उनके काम के बारे में जानें। ये एपिसोड आपको कैसा लगा हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। That's all for today friends, be safe, have fun. मिलते हैं अगली बार फिर किसी नए एपिसोड के साथ। तब तक के लिए।